कि हालो स्टूडेंट्स विल्कम टू पीवीर स्टडी मैं राज कुमार आप सभी साथियों का स्वागत करता हूं अपने परिबार पीवीर स्टडी में डियर स्टूडेंट्स जैसा कि आप जानते हैं आप इस समय यूपीटेट सीटेट और सूपरटेट वाली जो उसमें हम लेकर क्या है आपके लिए बिल्कुल स्टार्टिंग से एकदम कंसेप्ट वाइज जीरो टू टॉप लेवल तक की मैफमेटिक्स ध्यान देना क्या कहता है कि 1715.271 में सेबन के अस्थानिय मानों का अंतर ग्याद कीजिए मतलब कि इसका जो प्लेस वैलो है उनका डिफरेंस फाइंड करना है ऑप्सन आपके सामने है जल्दी से आप सभी बता दीजिए ए बी सी दी में से कौन सा करेक्ट है फटाफ़ट सभी कमेंट करेंगे मैं देख रहा हूं चलो जल्दी करो जितने भी स्टूडेंट्स इसको यूटूब पर फेस्बूप पर डेमो क मतलब थोड़ा देखो जैसे अगर मैं नुमबर लिखा 2 थ्री 2 इसमें अगर मैं बात करूं मालो की इतना हो गया इसमें इस वाले 2 का प्लेस बैलू की बात करूं तो क्या करेंगे हम पहले वह नंबर लिख लेते हैं जिसका प्लेस करना है पिर गुडा का चिनन लगा कर के लिख लेते हैं यह होता है सिंपल में जब दसमलो ना लगा हो गिंती में तब लेकिन यह अभी उत्तर नहीं हो गया देखते जाओ आगे उसके बाद हम यह काउंट करते हैं कि उस नंबर के राइट साइड दाहिनी और कितने अंक हैं हमें दिख रहे हैं एक दो दो अंक है न तो जितने अंक होते हैं उतना सुनने इसमें लगा देते हैं बस इतना करना होता है मल्टीपल कर लेंगे इस तरह से इसका जो अस्थानी अमान है 200 हो गया इस तरह से अगर हम बात करें इस नंबर 3 के अस्थानी अमान की तो आप इस नंबर को लिखोगे 3 into 1 उसके बाद इस इसका भी निकाल सकते हो दो के बाद 4-0 आएगा 20,000 आएगा आप 9 का निकालोगे तो सिर्फ 90 आएगा सेबन का निकालोगे लाइश्ट वाले नंबर का तो यह सेबन इंटु वन और इधर कोई गिंती कुछ नहीं है तो यह साथ ही रहेगा यह होता है प्लेस बैलू जब आपको बिल्कुल एक्दम क्लियर हो जाएगा देखिए कंपटीशन के लिए आप लोग चाहते हैं कि ट्रिक चाहिए ना विए कि कुछ टाइम कम रहता है लेकिन यह जान लो अगर आपको कंसेप्ट नहीं आते तो कोई भी ट्रिक आपकी काम नहीं देने वाली है देखो इ बाइबय बताना है तो कैसे करेंगे इसमें उल्टा होता है उल्टा मतलब बहुत है अच्छे से मैं इसको समझा देरा रहा हूं देखोडर साइड में 3279 मैंने लिया था ना इस भी अच्छे ने में लिया था यह देखो इछ एदर आ यह यहां पर 3279 यहां पर यहां decimal लगा था ठीक है अब समझते जाओ दोनों में अंतर क्या होता है दसामलों वाली संक्या में और बीना दसामलों वाली में बहुत ही आसान है इसमें अगर दो का अस्थानी अमान कहेंगे तो आप कर लोगे place value very simple है क्योंकि two into one और इसके बाद में दो गिंती है तो हम दो इनलिकिन फोड़ा बदल जाएगा बदल क्या जाएगा उसमें इंट्व आप क्या करते थे बिद्फू वन करते थे बाद में सुनना लगाते थे ना इसमें भी आप करोगे लेकिन वज्य इसमें वन अपान करोगे जब करोगे उसके बाद क्या करोगे फिर आप क्या करते थे इधर साइड गिंते थे कितनी गिंती उतने जीरो लगाते थे इसमें ऐसा नहीं करोगे इसमें इस गिंती जो भी एनिटू है उसके पहले कितने अंक है और दसामलों के बाद आप कहोगे तीन है लेकिन तो भईया दसाम है लोगे उधर ओना चाहिए तो आप देखो यहां कोई भी रह PROF कोई भी अंक नहीं सिंगल कुछ भी नहीं है अगर कुछ भी नहीं होता फिर भी इसमें एक 0 क्या करते हैं नीचे लगा देते हैं अगर कुछ नहीं होता तब अभी आ अगे समझना भागत credit तुमी टेंसन आ लेना तो इस तरह से इसका प्लेस बैलू हो जायागा भाई सिंपल में इस अम लिख सकते हैं फॉपान-टे अई गॉडा कर लो गे लिख सकते हैं नीचे एक जीरो है इस तरह से फाइनल में हम इसलिक सकते हैं 0.2 यह क्या होजाएगा इसका प्लेस वैलू है नवाई ही हो जाया गाना इसमें किसी को कोई डाउट है नहीं न चलो आगे बढ़ते हैं आप यहां पर ध्यान देना इसी तरह से अगर हम एक नंबर और ले चलें मालो जैसे इसमें साथ की अगर बात करें साथ के पहले तो एक जीरो है तो आप दो जीरो बढ़ाओ होगे दो जीरो बढ़ा के गुड़ा करोगे समझे ना देखो जैसे माल लो इसी में थोड़ा चेंजिंग कर दें हम इधर साइड आप ध्यान दीजिए देखो अभी इसको आप लोग छापने की कोशिस मत करो सिर्फ और सिर्फ समझने की कोशिस करिए अगर आप समझ है तो हम क्या करेंगे साथ लिखेंगे इतज्युक्ति यह गिंति जो है समयालों के बाद में जिसका निकालना हम इसको ऐसे करने वाले थे दसब्लों यहीं रहने दो हाँ ठीक है अब आप समझ में आएगा जो मैं बताने वाला था चुकि अलग तरह हो जाए नहीं तो ऐसे तो भी मैं पहले सवाल हुआ हूँ ये ऐसे तो इतना हो गया इतना समेकरूगे फिर आप यह देखोगे कि जो डेसिमल लगा है और जो गिंती का प्लेस बैलो निकाल रहे हो यानि ये गिंती और वो डेसिमल इन दोनों के बीच में कितनी गिंती है आपको ये देखना है और इस गिंती को पह में हमें कांट करना है 1 and 2 20 लगा देना है कितना लगा देना आगर इसको ना काउंट करो तो वन गिंती बार पॉर जाओगे तो आपका साथ बता सो हो जाएगा फाइनल में 0.0 से बनायेगा इसको जब भाग करोगे ये उसका place value है समझ में आ गई न सारी confusion दूर हो गई अब इनका तो आप करी ले जाओगे देखिए जो दसंबलों के पहले नंबर होते हैं वो पूरल संख्याएं होती है और जो दसंबलों के बाद होती है वो पूरल संख्या नहीं होती है कैसे इसमें कहरा साथ के मान का जो अस्थानी अमान है उसका अंतर बता ये place बैलू का तो देखो इसमें सिंपल है अंतर तभी बता पाओगे जब आप दोनों के साथ का अस्थानी अमान निकाल पाओगे देखो मानलो 1715.271 है एक बात याद रखना इसको आप 1715 पढ़ सकते हैं लेकिन इसको फिर दसमलो 271 कभी नहीं पढ़ना ये तो गलत है 1715.271 पढ़ सकते हो क्योंकि वो एक के बराबर भी नहीं है अरे यार ये है 0.271 ये तो 1 से भी छोटा है ना तो आप 271 इसको कैसे बोल सकते हो 0.271 पढ़ हो गए या फिर 0.271 ठीक है इसमें 7 का स्थानी इमान की बात करें तो आपको ये दसमलो के बाद वाला सब भूल जाना इससे कोई मतलब नहीं है तो 7 का स्थानी इमान 7 गुड़ा देखो इसके साथ के बाद और दसमलों के पहले कितनी गिंती एक दो न तो दो जीरो लगा दो गए इस तरह से सिंपल में 700 हो जाएगा इसका प्लेस बैलू इदर साइड का ठीक है इसमें कोई confusion नहीं अब अगर यही चीज हम यहां लिख ले यहां लिख ले तो अभी में का होगा भाईया इसमें भी साथ का प्लेस फाइंड करना यहां न सेवण इसको ले लो साथ गुडा इसमें वान पान लिखो गए इसमें भी ठीक है अब हमें यह देखना है उस गिंती को बढ़िए यह 7 न सेवन और यह 7 है तो एक हो गई है दो हो गई है दो गिंती है न एक दो जहां से हमें निकालना उसको भी फाइंड करेंगे हम यह 1 हो गई यह 2 तो यहां पे 2 0 नीचे लगा दोगे इस तरह से 7 बटा 100 बराबर वही 2 अंक पे 10 हमलो आ जाएगा तो आपका जो प्लेस वेलू हो जायागा वच्चा वो हो जायागा 0.07 अब कह रहा था कि दोनों के अस्थानी अमान का अंतर ग्यात कीजिए मतलब difference find कीजिए तो आप क्या करोगे गटा लोगे अरे यार ऐसे गटा लो ना 700 से minus 0.07 यहां गटा लो क्या है यहां पे आप point लगा सकते हो याद रहे कि किसी भी किंती में अगर point नहीं लगा उसमें से कैसे गटाएंगे तो हम point लगाके दसमलो लगाके इसको बना लेते हैं आगे चाहे जितना बढ़ा लो चाहे जितना सुने बढ़ा लो कोई मतलब नहीं यह साथ ही पढ़ा जाएगा ठीक है यहां दसमलो लगाओगे अब दसमलो के पहले 0 है इधर साइड 0 7 है अब इनको हमें क्या करना है भी उदार देगा इसको पिर यह इसको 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 जैसे घटाना आप जानते हो इसमें तो कुछ बताना है यह यह तीन आएगा यह नोएगा पॉइंट यह 996 आएगा सब्ट्रिक करना सबको आता है अब इसको मैं नहीं बताओंगा ठीक है लिख लो यह आपका पहल गह presents अगया समझना है केरा कि 56 431 में 6 के अस्थानियमान तथा चार के अंकितमान में इस अप्टा आपको पता है तुविए अंकितमान मतलब आप या सकतants अब जान सकते हैं तुप अमकितमान में कोई भी डिफरेंस नहीं होता है जैसे अगर हम बोले कि 5,6,4,3,1 इसमें बच्चा अगर किसी भी गिंती का अंकितमान बोलेंगे या फिर फेस बैलू बोलें तो वही गिंती होगी जैसे अगर 4 का अंकितमान बोलें तो 4 का अंकितमान 4 ही होगा ठीक है? ये क्या है? अंकितमान है अगर हम 6 का अंकित मान बोलें तो 6 होगा 5 का बोलें तो 5 होगा यानी face value जो है वो नहीं बदलती है ठीक है? समझ में आए ना? हाँ इसे face value इंग्लिस में बोलते हैं अंकित मान हिंदी में बोलते हैं या फिर इसे जातिय मान भी बोलते हैं क्या बोने चाहिइं जातिय मान तो याद रखना छातिय मान यह फिर अंकित मान यह ही गिन्ति होती बदलता नहीं लेकिनार चशे का स्फानिय मान अलग होता है तो चे का स्थानिय मान पूछा है वह सिंपल साइस में से चार गटा दो बाबू तो चार गटा दोगे 5996 आएगा यानि कि आप सब्सक्राइब करें जिससे कि उन्हें सारे कलास जो है वो यूटूब पर उपलद हो सकें अगर आप आप में लिए हैं कलास को तो बहुत ही मांदारी से देखें अच्छे से ढंक से जिससे कि आप जल्दी फे जल्दी सीख जाएं चलिए अगला सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं अगला कुश्चन बहुत इंपॉटन्ट होगा अगला कुश्चन देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है यह भी एक दम उसे है आप लोग इसका मुझे आंसर बताना ठीक है इनमें कहरा 5 के अस्थानी एमान, प्लेस वैलू तथा इसके अंकीत मान, इसके का मतलब उसी 5 कश्टका अनकीत मान अगर माल लेते हैं इसमे एह उप्सुन सही है तो आप कमेंट करोगे 3 अगर C सही हूँ है तो आप कमेंट करोगे 3 C अगर D तो 3 D देखो पंकज कुमार, संध्या, मोहित, अंकिता और मंजू जो भी बच्चे कमेंट कर रहे हैं मैं सभी का कमेंट सुरू से देख रहा हूँ हो सकता आपका कमेंट हाइड हो जा रहा हो तो आप सोचो कि मेरा नाम तो नहीं बोल रहे हैं तो हम नाम नहीं बोल पाएंगे कलास में ये बात याद रखना चुकि टाइम बहुत लास होता है, मुझे खुद उगंदा लगता है मतलब नाम बोलते हैं फिर आप लोग और बात चीत करते हो पिर टाइम बहुत बरबाद हो जाता है यार इसलिए पढ़ाई कर लो इमानदारी से जो डाउट है आप कमेंट करोगे तो आपको डाउट सेशन में मिल जायागा देखो सर इफले आपको रिपलाई कर रहे हैं आप देखो तो पीबियारे स्टडी टीम की तरफ से रिपलाई आ रहा होगा है ना वो आपकी सारे सवालों का जबाद देंगे अब बिल्कुल टेंसर ने लेना ठीक है चलिए तो इसमें से आप लोग ऐसे मिश्टर पंकत सिंग जी बिल्कुल करेक्ट मोहित सुधान सू और कौने भाई आकरती बर्मा मोहिनी रंजना बिल्कुल सभी बच्चे बताओ जल्दी फटाफट अफसा बिल्कुल अस्फा नाम है बाई इनका चलो अगला कुश्चन थोड़ा सा अलग है इसे बहुत ही ध्यान से समझना इसमें डारेक्टली आपको मान नहीं बताने है इसमें थोड़ी सी कुछ आपको और भी दिमाग लगाके और फिर कोशिस करनी है कह रहा है इसमें दी गई संख्याओं में से फाइब का अस्थानी अमा इंटू वन अपान वन क्यूं क्योंकि यह दसमलों के बाद वाला है और उसके बाद हम देखेंगे इसके पहले कितने डिजिट है तो इसको भी गिनेंगे वन और टू टू डिजिट है तो टू जीरो लगा दोगे इस तरह से अगर आप यहां पर देखो इनको ध्यान से तो तुम क्या कर सकते हो कि इसका option number D correct कर सकते हो ठीक है लिख लो जल्दी से हो गया इतना बहुत जल्दी करिए यह प्लेस बैलू वाला चैप्टर बहुत important है और यह उसी में चल रहा है इसमें हम थोड़ी सी अगर changing कर दें तो देखिए question बदल जाएगा आप लोगों को दिमा नंबर 6 हो गया अब मुझे बताओ आप लोग यहां पर मानलोवने की 7 और 9 कर दिया और decimal यहां पर लगा दिया बच्चा यहां पर यह point कि अब सेबन का स्थानियमान आप मुझे निकाल के बताईए सिर्फ और सिर्फ गिंती में बताईए इसमें से आप सन छोड़ दीजिए आप सन आपको नहीं बताने हैं सभी स्टुडेंट कमेंट करेंगे मिश्टर दीप्ती और कौन है दीपक देखो कुछ नाम ऐसे आता है ना कि कन्फूज जाता एक जैसे और पंकच काफी दिर से कमेंट करेंगे संध्या और बिनीता और कौन अपसा इंका नाम बड़ा कन्फूजन है अपसा है कि असफा है यह वताएंगी खुदी चलिए आगे कुछ और भी कुछन मैंने आपके सामने रखे हैं आप लोग इनको हल करेंगे और हल करके मुझे जबाब देंगे ठीक है उसके बाद फिर हम लोग आगे चलेंगे जल्दी करेंगे एंको आप सभी कोसिस करेंगे जित्ते भी बचचे हैं चलो ये question है आपका 9 number 10, 11, 12 जल्दी करो भईया, सबी बच्चे जल्दी से करो फटा फट इनको करके आप एक एक का अंसर दोगे इसमें कोई option नहीं है इसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे और कुछ नए question लेके आएंगे 30 number डालो चलो जल्दी करो भईया, बहुत जल्दी स्क्रीन साट ले लीजिए बहुत जल्दी करिए देखिए यहाँ पर आप लोग ध्यान दिजिए अगला एक नया question है अलग परकार का कहरा कि 105 की गुडन खंडों की संख्या बताईए मतलब 105 में कितने number इनके factor हो सकते हैं उसके लिए क्या करोगे सबसे पहले दीगई संख्या का आपस में गुडन खंड करना है यानि 105 का हमें क्या करना बच्चा factor करना है इसके गुडन खंड निकाल ले हैं हमें पता है कि 3 तरीका 9 3 पचे 15 पांस सते 25 और साथ एकम साथ यह क्या है इनका दीगई संख्या का गुडन खंड है लेकिन आगे अभी और भी कह रहा है कि गुडन खंड की संख्या की गातों में एक जोड कर एक जोड कर क्या करेंगे एक जोड़े पर प्राफ संख्या का गुडा करके आप अप्रावप्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक् क्यों यहीं यहिijk सई इतार इसमें तो कोई लफडला नहीं ब leur उसके बाद क्या करेंगे प्राप्त घातों को जो घाते होती है इसके होगे उनको क्या करते होगे दो बातों करके जो मिलता है वह क्या होता है कि वहीं कर लिए प्रचाइब संंहते गठूम придis हाँ एक तरी चार पाइच किस्ते होते हैं और फिर बताना जल्दी करो देखिए आप इसको शिद्ध भी कर सकते हो कैसे इनके गुडणखंड में आठ अंक होते हैं कैसे कितने हैं तीनके जब हमने सोचीये कि जब आमने बच्चा तीन से काता था तो penna किसको एक सो पाँच को हैं नश्दान आब देखो आठ जिएसे काट रहे हैं तो हमें देखो इसका सबसे चोटा गुलनखंड क्या है यह तीन है ठीक है वहां दिखने राया मैं दिखा देता हूं यह देखो सबसे चोटा गुलनखंड क्या वह यह तीन है उससे बड़ा अगर बात करें तो पांच है और पांच के बात क्या साथ है यह तीन हो गए हमें टोटल आठ दिख रहा है इसका मतलब 21 से भी 105 कटेगा तो आप यहां एकईज भी लिख सकते हो ठीक है यह भी क्या हो जाएगा इसका गुरनखंड हो जाएगा इसी तरह से अगर मिसको साथ से काटें आप यह बात नहीं द्यान दिये कभी है ना तो साथ एकम साथ साथ पचे पांटिव ना तो यानिकुल मिलाकि यहां कितना आथा पंद्रा आता है आता है ना तो यह हमारा कहने कि यह मतलब यह 15 से भी कटेगा कि नहीं इस तरह से आपके 5 मिल गए ना अब आप कोगे कि यह तो गड़बड़ कर रहे हैं और भी कुछ तो होता है हाँ अगर गुडन खं देखिए इसके दो गुड़नखंड और भी है वह कौन-कौन है एक तो आप यहां पर यह बात ध्यान दो जब हम तीन से काट रहे थे एक सो पांच को तो पांच को तो पांटी फारा था ना तो भईया यहां 35 भी इसका क्या गुड़नखंड है इस तरह से आपकी एच्छे हो है न एक हर एक संख्यां का गुड़नखंड होता है और कोई भी संख्यक तो nerदी यहँती है तो यह आख तक है प्रौज़ा कर ला आकप करूंब करें तो इसको ऐक आपके सामने हैं चलिए इसमें कोई भी डाउट की बात नहीं है कुल मिला कि इसके आठ गुड़न खंड है ये तो जो थे वो हो गए दूसरा नंबर हर संख्या जो है वन हर एक संख्या का गुड़न खंड है प्लस जिस संख्या का आम निकाल रहे हैं 105 वो भी खुद का गुड़न खंड होती इस तरह से आपके आठ नंबर हो गया आप इनको गिल लीजिए प्रोब हो गया है ना कितना असान सिंपल सा नोट कर लीजिए जल्दी से फिर हम अगरे कुईश्यन की तरफ आगे बढ़ते हैं बहुत जल्दी करिए जितने भी साथ ही यूटूब पर फेस्बूक पर डेमो ऐसे या हंड्रेड या थावजेंड्स पढ़ा है ना यह सीबसी बोर्ड में पढ़ाया जाता अक्सर तो इसी को बोलते हैं हिंदी में सन निकट देखो हजारों भाग का मतलब क्या होता पहले आप ऐसे समझ लीजिए थोड़ा सा मोटा मोटा मैं कुश्चन के अगर आंसर बता हूँ तो इसका 50- एक, दो तीन अगर सवववाय भाग की बात करेंगे ऍ। हम लाइच्ट की दो गिंती कंपैर करेंगे और अगर दस्वा भाग 5532 नुद्फ है निद्फ होगा वीयुक्त कि पहले आप इन पूरी गिंति को पड़ोगे लिखा है उन्चाफ 5532 लिखा है इतना है उन्चास 1000 तो जितना हजार हो रहा है उसको पहले आप लिक लोगे उन्चाफ 500 retrouve धेना और मेंच I7000 के बाद के आएगा अगर हम हजाए toujours quand करंते तो कालaska सब्सक्राइब पाहजार 50 के बाद अगर 1000 के समय काउंट करो μक्रांट यानि हमारे सनिकट मान आफ या Northern asks अब आपको यह सीज करना है यहां पर किन फांच सम्ते में यह कंपेर करना है कि जो ये गिंद्टी हैं बीच में यह तिन गिंद्टी वाली हम कंपेर कर रहे है तो यह पांच सो यह फिर पांच सो से प्लस होंगी अगर कि तो ये कितने पास वोंगी कि 50,000 के जीदा पास होंगी क्यों कि बहः यह 59,000 है पचास अजार है आपको पता है 59 पांच str sale मुझाफ on spend 500 से भी chasm chore या थते हैं या इतर को भागेगी इदर को न तो किसके करीब रहेगी यह आफ क्रीब्रहेगी पचाफ हजार के रही आफ यह गृतिए व्या यह गिन्रहेगी जादर म५शाव पाफ होता है ना पलर के ज्छाधा पहला होता क्यों होता ऐसा मिली होता गयूंकि ये देखो 3522 या यह साजें उचाहर से भी कम है साढ़े उचाहर जो है वह यह पाचाहबश्न और उचाहर के बीचों पीच में पड़ता तो यह 300 500 500 पूरा नहीं दिद्र साइड होता न इसका उत्तर उन्चाफ़जार अगर ये उन्चाफ़जार पांसो है तब भी इसका नियरेस्ट जो थाउजर्ड है वो फचाफ़जार होगा अगर उन्चाफ़जार पांसो एक है दो है तीन है कुछ खुझभी है अगर पचाफ़ मान होगा इधर साइड वाला होगा ठीक है लेकिन अगर एक भी कम है जैसे महां लोग्य गशाफ हजारवा तो इसका जो सन्निकट हजारवां मान होगा या फिर नियरेश्ट थाउजंड बोले तो फिर बच्चा यह उन्चाफ हजार ही होगा ठीक है याद रहना चाहिए बस यह चीज आपको कंपेर करना यह 500 से कम होना चाहिए तब यह मान होगा सन्निकट हजारवां और अगर इस पर करेंगे नंबर दिख रहा है ना चलिए देखिए कुशन नंबर अगला हो चुका है चेंज हो चुका है अगर आप ध्यान दीजिए तो यहां पर 232 हो चुका है अब मुझे इसका राइट आंसर जल्दी से कमेंट करके बताओ फटा फट बताओ भाई मोहीत तिवारी ब अच्छी बात है देखो भाई इसमें है क्या ना द्यान दीजिए इनके आपको आपसं चुनने हैं यह चुकी उन्चाफ हजार 232 है आप देख रहो जो तीन नंबर इधर वह 500 से कम है तो इसको जो नियरेस्ट होगा वह उन्चाफ हजार से आगे नहीं बढ़ेगा उन्चा कुष्चन नमर अठारा मानलो यह उन्नाइस अभ्यास बहुत बड़ी चीज होती याद रखना इसलिए मैं अभ्यास करवाता हूं चलो अगर मैं इसको लिख दिया मानलो की 40,000 और 141 इसका मैं नियरेस्ट हं थाउजंड पूछ रहा हूं यह फिर सन्निकट हजार मां चलो जल्दी बताओ अगर मने लिख लिए 11,732 इसका सन्निकट हजारों बताओ इसका भी बताओ 5,980 सभी का बताएंगे आप लोग जल्दी करिए कमेंट करिए फटा फट एक एक का नमबर डाल डालके अभई 5 घंटा मतलगा यार हाँ एक बात और बता दे बच्चा इनको तो अगये यह class PBR study लाहबाद चैनल पर रात 10 वज़े से आपको मिल सकती है वो भी सप्ताह में तीन दिन सफथ हमें राद 12 बजे से PBR study लाहबाद चैनल पर बाकी सब्ताह में आप 7 दिन इसको देख सकते हैं PBR study 2.0 चैनल पर दिन 1969 चलेगी इस पर सब्रकर सब्साह चलेगी संपर करिएगा बिल्कुल फ्री में यूटूब पे सारा कॉर्स आपको मिलेगा उसके लिए आपको क्या करना है कुछ टर्मन कंडिशन उनको फालो करना है पहला नंबर तो चैनल सब्सक्राइब करना है दूसरा नंबर अपने सापार्थियों को कलास में जोड़ना है जितने मैं कम समय में बहुत सारे कुष्चन करवा देता हूं अगर आपको इस तरह से वीडियो मिलते हैं तो है ना चलिए अगला कुष्चन इस कुष्चन में आपको पांच वच्छे के अस्थानी मानों का गुड़नफल बताना है कर लोगे ने सभी है ना मुझे जल्दी से आप अंसर कमेंट करके बताए ये पांच वच्छे के अस्थानी मानों का जो गुड़नफल है वो बताना है और 19,30 यह 21 इसमें 9 और 2 ठीक इसमें आपको तीन और तीन दोनों तीन के अस्थानिय मान का गुड़न फल बताना है जितने अभ्यास प्रसन दिये जा रहे हैं सब कुछ कर लेना ठीक है इस तरह से आपका ये place value chapter खतम होता है place value यानि कि अस्थानिय मान जातिय मान जो भी है वो खतम होता है याद रखना अस्थानिय मान चेंज होता है जातिय मान या फिर जिसे इंगलिस में face value बोलते हैं या फिर अंकित मान ये बदलता नहीं है अगर इसमें तीन का अंकित मान बोलें तो तीन ही होगा दो का अंकीत मान दो होगा दो का फेस बैलू दो होगा दो का जातिय मान दो होगा ठीक है? सिर्फ आस्थानी ये मान बदलता है वस तो आज की कलास में यहीं तक पूरा कलास देखने के लिए दिल से आपको बहुत बहुत धन्यवाद मिलेंगे फिर अगली कलास में अगर आपने इसे यूटूब या फेस्बूक पे डेमो के रूप में देखा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जिससे कि आपको इस तरह से बहुत सारे वीडियो मिलें और हाँ पूरा कोर्स एक स